उत्तरप्रदेश के जिला मुरादवाद जन्पत के विकासखन मुणडापांडी ब्लॉक शेत्र की ग्राम पंचायत विकनपुर गाउं इस्थित बने पुल का मुखे मारुग बार के तेज बहाप के चलते कट चुका है और तीज गाउं के आगमन बंद हो गए बताते चलिएं कि बीती दिनों मैदानी वा पहाडी शेत्रों में हुई लगतार मुसलधार वरसात के कारण डैम वा नदियों में उफान पैदा हो गया बेराज द्वारा पानी छोड़ने के कारण नदियों का जलिस्तर बढ़ गया जिससे ग्रामेट शेत्र में फसलों और संपर्क मार्गों को नुकसान पहुँचा है कई मार्ग पूर्ट अवरुध हो गए तथा कुछ उबढखाबर मार्गों में तबदील हो गए मुरादबाद रामपूर राष्टरी राजमार्ग पर अक्काडुलारी से कुंदर्की को जाने वाले संपर्क मार्ग पर बीच में बिकनपूर गाउं से सटवी रामगंगा नदी पुल का अप्रोच के पूँढ रूप से कट जाने के कारण मार्ग बंध हो गया लगतार पानी के तेज बहाव ने पुल के एक किनारी की सड़क को काट दिया और मुखे मार्ग पर लोगों का आगमन बिल्कुल बंद हो चुका है बता दें कि पिछले सब्तहा गिरामीडों की शुकायत पर प्रशासनिक अधिकारियों ने इस्थल का दौरा किया और सुरक्षा की दरस्टिकोंड से मार्ग को भारी वाहनों की आवाजाही के लिए बंद करा दिया था वीते तीन दिनों से रामगंगा का जुलिस्तर बढ़ा हुआ है और सड़क का जुड़ा हुआ जिसमें एक हिस्सा डह गया जिससे गिरामीडों को बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा चेतर के लगभग तीन दर्जोन अधिक गाउं इस मार्ग से जुड़कर नगर वाकुंदर की तकास सफर तै करते थे जिनको अब अधिक दूरी तैकर महानगर घूम कराना पड़ रहा है कुछ यात्री तो अपनी जान जोखी में डाल कर सफर करने को मजबू है यात्री वच्छे द्रवासियों का कहना है कि जल से जल मुरादबाद जिलावधिकारी द्वारा इस मामले का संग्यान लेकर यात्रियों के लिए सुविधा उपलत कराई जाए ताकि कोई बड़ी अ बहुत ज्यादा है कि हमारे लिए तो नाप की वदूस्ता बनाई जाए या रास्ते कुछ जल से ठीक किया जाए ताकि आने वाले आने जाने वालों को परिशान ही ना हूँ अभी तक कोई नहीं आया कि कई बार मांग की है उनसे था यहीं का निवासी हूँ और यहीं का निवासी हूँ यहां यह जो पुल कटा है जो इसका लाश्ट का मारग संपर्क मरग वो पूरी तरह से खतम हो चुका है यह जो संपर्क मरग है इसका कम से कम 30-40 गाउं को जोड़ता है और लगबग इस गाहों से रामपुर के लोग भी आगावंगन करते हैं आते जाते हैं सारी सुभीदा बंद हो चुकी है और पिरसासन का कोई भी इस पुल के दियान नहीं है कोई भी पिरसासन की ओर से यहां नहीं आया है कभी कोई इमर्जंसी पर जा या एम बश्ता कराई जाए पिरसासन ने बिल्कुल भी अभी तक किसी भी प्रकार की कोई नहीं देखा एदर आके कि क्या है क्या नहीं है यहां जोड़ जानमाल का भी खत्रा बना हुआ है यहां इस्टेंड करने वाले और भी लोग आते हैं देखते हैं चलांग लगाते हैं तो जिससे की जानम का खत्रा बना रहता है और मैं पिरसासन से अपील करता हूं कि जल्द से जल्द कुछ न कुछ इस पर कारवाई करनी चाहिए धन्यवाद